नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, ये सीआरपीएफ के कुछ बेनिफिट हैं जो कि सीआरपीएफ के परिवार वालों को जानना बहुत ज़रूरी है, जिसके अंतर्गत उनको क्या-क्या लाभ मिलते हैं, क्या सैलरी रहती है, क्या सुविधाएँ होती हैं, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताई गई हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको क्या-क्या सुविधाएँ मिलने वाली हैं इसके बारे में आपको यहाँ पर विस्तृत रूप से जानकारी दी जाएगी। दोस्तों, आप देख सकते हो कि सीआरपीएफ के अंदर एक फंड होता है। उस फंड के अंतर्गत कुछ केस होते हैं, जैसे कि कोई घटना होती है, जैसे कि मिलिटेंट के साथ कुछ करते हुए, एक्शन करते हुए वहाँ पर कोई घटना हो जाती है, तो उनके परिवार वालों को टोटल 20 लाख रुपए का आर्थिक सहायता दी जाती है, जिसके अंतर्गत उनके नेक्स्ट ऑफ किन यानी जो उनके नॉमिनी होते हैं, जैसे कि उनकी उनकी वाइफ या बच्चे, उनको चौदह लाख रुपए और उनके पेरेंट्स को छः लाख रुपए सीआरपीएफ की तरफ से दी जाती हैं, जो कि इनके प्रोविजनल फंड की तरफ से दिए जाते हैं। साथ ही अगर death due to cerebral मले सेरेब्रल मलेरिया, इसके अंतर्गत भी 20 लाख रुपए दिए जाते हैं। साथ ही अगर किसी कारणवश, जैसे नेचुरल नेचुरल डेथ हो गई, सुसाइड केस है, एक्सीडेंट केस है, मिसिंग केस है या और भी कोई घटना है, तो उसके अकॉर्डिंग 12 लाख, 7 लाख और 5 लाख, तीन तरह से पेमेंट उनको दिया जाता है। तो ये आर्थिक सहायता जो सीआरपीएफ की तरफ से दी जाती है, इसके लिए पाँच सौ रुपये पर मंथ कंट्रीब्यूट किया जाता है। इसके अलावा जो भी जो पाँच सौ रुपये आपसे लिए जाते हैं और उस समय जब बंदा डिस्चार्ज आता है या जॉब छोड़ के जाता है या कोई चीज़ होती है, तो जिन्होंने जीरो से लेकर के बीस साल तक जो भी कंट्रीब्यूट जो कंट्रीब्यूशन किया है, उसके जो पैसा जमा किया है, वो पैसा प्लस पच्चीस परसेंट उनको इसमें बोनस दिया जाता है। साथ ही अगर उन्होंने 20 साल से ऊपर सर्विस कर ली, यानी 20 साल प्लस यानी तीस तीस साल तक, उनको 70 परसेंट दिया जाता है। इसके अलावा सीआरपीएफ के अंतर्गत अगर उनकी सर्विस 30 साल से ज़्यादा है तो उनको डेढ़ सौ परसेंट दिया जाता है, डेढ़ सौ परसेंट ये दिया जाता है। साथ ही आप देख सकते हो फाइनेंशियल असेसमेंट होता है जो कि एक एक दो हज़ार तेरह से लागू किया गया है। अगर किसी कारणवश इंडिविजुअल को कोई डिसेबिलिटी होती है, उसके अंतर्गत एक परसेंट से लेकर के पचास परसेंट तक डिसेबिलिटी है तो पैंतीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं और फिफ्टी वन से लेकर सेवेंटी फाइव तक साठ हज़ार दिए जाते हैं और सेवेंटी सिक्स लेकर हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी तक एक लाख रुपये दिए जाते हैं। साथ ही कुछ अलाउंसेस हैं, जैसे कोबरा अलाउंस। अगर वो कोबरा कमांडो के अंतर्गत हैं तो उनको पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ अलाउंस होता है, वो असिस्टेंट कमांडेंट एंड एबव के लिए होता है। अगर एज ए कांस्टेबल जाते हैं तो कांस्टेबल से लेकर के इंस्पेक्टर तक सत्रह हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ इसके अंदर अलाउंस होता है। साथ ही टीपीटी अलाउंस होता है अठारह सौ रुपये प्लस डीए। सीए होता है सत्ताईस हज़ार रुपये पर चाइल्ड के हिसाब से दो बच्चों का मिलेगा आपको, जो कि नर्सरी से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक होगा। अगर आपके बच्चे हॉस्टल के अंदर पढ़ते हैं तो आपको एट्टी वन थाउजेंड पर ईयर मिलेंगे, जिसके लिए आपको हॉस्टल की बिल जमा करके इसका पार्ट ऑर्डर कराना होगा। हेयर कटिंग अलाउंस मिलता है आपको पैंतालीस हज़ार रुपये, पैंतालीस सौ रुपये। साथ ही soap toilet allowance sorry forty five rupees, hair cutting allowance पैंतालीस रुपये और सोप टॉयलेट अलाउंस पैंतालीस रुपये होता है। रम अलाउंस अड़सठ अड़सठ रुपये होता है। इसके अलावा डेढ़ सौ रुपये होता है अगर आप वन फिफ्टी एट रुपये होता है अगर आप फील्ड एरिया में हो जो तीन हज़ार फुट से नीचे हो। अगर आप तीन हज़ार फुट से ऊपर हो चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे फीट तक, तो आपको पच्चीस सौ दो सौ पच्चीस रुपये पर मंथ के हिसाब से फील्ड अलाउंस दिया जाता है। साथ ही अगर उससे भी ऊपर हो आप तो दो सौ अट्ठाईस रुपये पर मंथ और इससे ऊपर हो तो आपको तीन सौ साठ रुपये पर मंथ रम अलाउंस दिया जाता है। साथ ही इसके अलावा टीपीटी अलाउंस अगर पे लेवल तीन से लेकर के आठ तक यानी कांस्टेबल से लेकर ऊपर तक हैं और आप जो है अच्छी सिटी के अंदर हैं, नंबर वन सिटी के अंतर्गत, तो आपको छत्तीस सौ रुपये प्लस दिया जाता है। साथ ही अगर आपका पे लेवल नाइन से ऊपर है तो आपको बहत्तर सौ रुपये प्लस डीए दिया जाता है। इसके अलावा आपको हर साल एक कांस्टेबल से लेकर के इंस्पेक्टर तक दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको ड्रेस का पैसा दिया जाता है। साथ ही अफसर के लिए बीस हज़ार रुपये पर मंथ ड्रेस का ड्रेस के लिए कपड़ा दिया पैसा दिया जाता है। इसके अलावा कुछ और फाइनेंशियल कंपलसरी पेमेंट है, जो रिस्क फंड है, जो आईजी एडम उनके लिए अप टू इक्कीस लाख रुपए होता है। साथ ही जो कि इनकी तरफ से होता है वो इक्कीस लाख रुपये होता है एंड एक लाख रुपये from C W C W C each case of individual. साथ ही डी I ji welfare की तरफ से होता है अप टू तेरह लाख रुपये, बारह लाख फ्रॉम आर एफ से और एक लाख रुपये C W S C W F से। इसके अलावा फाइनल इंडोर्समेंट भी दिया जाता है और section of any amount up to पंद्रह हज़ार रुपया जो भी पैसा होता है वो दिया जाता है। अब आप बात आती है कि इनकी सैलरी क्या होती है। एक कांस्टेबल जो भर्ती होकर जाता है उसकी सैलरी होती है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये प्लस डीए और जो वहाँ के अलाउंसेस होते हैं वो सब जुड़ के। हेड कांस्टेबल का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर के इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक, जो कि पे लेवल फोर के अंतर्गत आता है। इसके अलावा एएसआई, एएसआई के लिए सैलरी होती है उनतीस हज़ार दो सौ रुपये लेकर के बानवे हज़ार तीन सौ रुपये, जो कि पे लेवल फाइव के अंतर्गत आता है। साथ ही इसके अंतर्गत आप ऊपर तक जाओगे तो हर का पेमेंट डिफरेंट डिफरेंट होता है। जैसे जैसे पे लेवल बढ़ती जाएगा वैसे वैसे आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी। जैसे इंस्पेक्टर के लिए forty four thousand nine hundred से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक होता है। साथ ही एसएम के लिए सैंतालीस हज़ार सात छः सौ रुपये से लेकर के एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक होता है, जो कि पे लेवल एट के अंदर आता है। ऐसे ही एसी के लिए अलग, डीसी के लिए अलग, टू आई सी के लिए अलग, कमांडेंट के लिए अलग, डीआईजी के लिए अलग, सबकी सैलरी ऊपर तक डिस्ट्रीब्यूट होती जाती हैं। ये आप देख सकते हो। इस तरह से ये जो बेनिफिट है सीआरपीएफ की तरफ से हमको दिए जाते हैं। अगर आप, अगर आपके घर में कोई सीआरपीएफ में है या आपके परिवार में है तो इस वीडियो को उन तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि उनको अपने मिलने वाले समस्त बेनिफिट के बारे में पूरी जानकारी मिल सके और उन्हें पता होना चाहिए कि हमारे परिवार में कितना कितना बेनिफिट है, ताकि किसी को भी कभी कोई मिसहैपनिंग होती है, कोई होती है तो कम से कम वो अपने बेनिफिट के लिए आगे आ सके और अपने बेनिफिट ले सके। दोस्तों, मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको ये जानकारी देने का था कि आप एक सीआरपीएफ पर्सन को, उसके परिवार वालों को, उसके बच्चों को, उसके पत्नी को और माता पिताओं को और आसपास के जितने भी आपके रिलेटिव हैं उनको ये समस्त बेनिफिट के बारे में पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए क्या करना है, क्या करना पड़ेगा, ये भी उनको जानकारी होना ज़रूरी है। इसलिए इस वीडियो को आप उन तक शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।